नमस्कार, स्वागत है आपका स्पेशल रिपोर्ट में। मैं हूं सृष्टि मैठानी। पूर्व सांसद और बाहुबली नेता आनंद मोहन की रिहाई होने वाली है। इसको लेकर बिहार में राजनीति भी जोरों पर है। सियासी गलियारे में नफा नुकसान की चर्चा भी है, चाहे महागठबंधन के नेता हो, BJP के नेता हो या फिर किसी और पार्टी के नेता क्यों ना हो, सबके अपने अपने तर्क है। सवाल ये भी है कि R यानी कि राजपूत फैक्टर से M मतलब महागठबंधन को कितना फायदा और नुकसान होने वाला है। बता दें कि बिहार सरकार ने 10 अप्रैल को संशोधन करते हुए जेल मैनुअल से काम पर तैनात सरकारी सेवक की हत्या अंश को ही हटा दिया है। इससे आनंद मोहन या उनके जैसे अन्य कैदियों की रिहाई का रास्ता जल्द साफ हो जाएगा। इसे लेकर नीतीश सरकार पर अपराधियों को छुड़ाने का आरोप लगाए जा रहे हैं। बता दें कि आनंद मोहन के साथ कुल 27 लोगों को रिहा करने का रास्ता साफ हो गया है, लेकिन इस सब के बीच रिहाई के पीछे का कारण क्या था? जेल अधिनियम बदलना राज्य सरकार का हक तो है, मगर इसका मंसूबा क्या है, ये बात जानने वाली है। क्या ये आने वाले चुनाव को देखते हुए कदम उठाया गया है या इसके पीछे कोई और बड़े मंसूबे हैं? ये जानने के लिए आप तफसील से ये स्पेशल रिपोर्ट देखिए। सबसे पहले वरिष्ठ पत्रकार संतोष यादव ने कहा है कि आनंद मोहन की राजपूतों में अच्छी पकड़ है। आनंद मोहन की रिहाई से महागठबंधन को काफी फायदा होने की संभावना है। वहीं आनंद मोहन को एक फायर ब्रांड नेता के रूप में पेश किया जाता है। वहीं राजपूत समाज उनकी काफी इज्जत करता है। आनंद मोहन की रिहाई को लेकर काफी आंदोलन हुए हैं। मुख्यमंत्री नीतीश के कार्यक्रमों में उनको रिहा करने की मांग उठती रही है। आपको बता दें कि Nitish Kumar खुद उनके समर्थकों से कहा करते थे कि जल्द खुशखबरी मिलेगी। रिहाई पर अब मोहर लग गई है, लेकिन बात ये देखने वाली है कि आखिर आनंद मोहन पर क्यों दो फाड़ हो रही है BJP. जी हाँ, BJP, बिहार की BJP आनंद मोहन के मामले में दो फाड़ दिख रही है, क्योंकि अब हमें जानना है कि आनंद मोहन का वोटरों से कनेक्शन क्या है और अगर है तो बिहार में दलित पर क्या राजपूत वोट बैंक भारी है। सबसे पहले जानते हैं कि BJP में आनंद मोहन को लेकर क्या ध्रुवीकरण देखने को मिल रहा है। सबसे पहले देखते हैं कि बिहार में BJP नेताओं की तरफ से प्रतिक्रिया क्या आई है।
आनंद मोहन की रिहाई कोई बड़ी बात नहीं है। बेचारे काफी समय तक जेल में रहे हैं। राज्य की जनता जानती है कि तत्कालीन सरकार ने उन्हें कैसे फंसाया था। वे बलि के बकरे बन गए थे। लेकिन वर्तमान सरकार ने भी बड़ी चतुराई से आनंद मोहन की आड़ में किन किन लोगों को छुड़ाया है, जरा ये सूची में देखें। राज्य की जनता इस खेला को खूब समझ रही है। आनंद मोहन की आड़ में जितने लोगों को छुड़ाया गया है, समाज इसके लिए वर्तमान सरकार को कभी माफ नहीं करेगा।
जेपी नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री राजीव प्रताप रूडी ने राज्य सरकार के फैसले के पक्ष में खड़े होते हुए कहा कि उन्हें फंसाया गया है। मंत्री ने आगे क्या कहा, चलिए आपको पहले सुनाते हैं।
रिहाई साबित करती है कि आनंद मोहन को जानबूझकर षड्यंत्र का शिकार बनाया गया था।
अब राज्य सरकार को प्रायश्चित भी करना चाहिए। Nitish Kumar और लालू यादव को माफी मांगनी चाहिए। जब आनंद मोहन को सजा हुई तब लालू प्रसाद यादव बिहार के मुख्यमंत्री थे। भीड़ की ओर से की गई दुर्घटना की पूरी जिम्मेदारी आनंद मोहन पर डालकर तत्कालीन सरकार के प्रयास से उन्हें दोषी ठहराया गया था। वर्तमान सरकार ने उन्हें अपनी लोकप्रियता धूमिल होते देख उनकी रिहाई का निर्णय लिया है। ये उनके निर्दोष होने को सिद्ध करता है।
पूर्व मंत्री अमरिंदर प्रताप सिंह ने पूर्व सांसद आनंद मोहन की रिहाई का के बारे में कहा कि इसका हमारी पार्टी स्वागत करती है। इसके अलावा क्या कहा पहले वो सुन लीजिए, फिर समीकरणों पर चर्चा करते हैं।
आनंद मोहन की रिहाई का हमारी पार्टी स्वागत करती है। हमारा मानना है कि वो कोई पेशेवर अपराधी नहीं है। वैसे में नियमों के तहत ही उनकी रिहाई की गई है, लिहाजा आपत्ति की कोई बात ही नहीं है। आनंद मोहन अपनी सजा काट चुके थे, उसके बाद भी उन्हें जेल में रखा हुआ था। जो घटना हुई थी उसमें वे आरोपी थे और कोर्ट के निर्णय को मानते हुए उन्होंने पूरी सजा काट ली थी, इसलिए उनकी रिहाई पर बहुत ज्यादा सवाल नहीं उठना चाहिए।
इसके अलावा सुशील कुमार मोदी लगातार आनंद मोहन की रिहाई पर सवाल उठा रहे हैं। सवाल ये कि आखिर एक दलित ऑन ड्यूटी अधिकारी की हत्या की माफी कैसे दी जा सकती है? आपने ये सभी बयान सुने, अब जान लेते हैं कि BJP के लिए ये रिहाई का मंजर कैसा होगा। इसको लेकर संतोष यादव ने कहा है कि आनंद मोहन 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर जहां जहां बिहार में प्रचार करेंगे वहां राजपूत समाज महागठबंधन के पक्ष में लामबंद हो सकता है। कोसी क्षेत्र में राजपूत समाज आनंद मोहन के लिए एक तरफा वोट देगा। वहीं BJP खुलकर आनंद मोहन का विरोध इसलिए नहीं कर रही है क्योंकि आनंद मोहन की राजपूत समाज में अच्छी पैठ है। BJP विरोध करेगी तो उसे नुकसान हो सकता है। यही वजह है कि BJP में आनंद मोहन को लेकर दो फाड़ देखने को मिल रहे हैं। इससे आप सीधे सीधे समझ सकते हैं कि सारा खेल राजपूत और दलित वोट बैंक का है।
Nitish Kumar ने नहीं की वोटों की चिंता, इस बात में कितना सच कितना झूठ।
तो क्या आनंद मोहन की रिहाई वोटों के लिए होने जा रही है? जेडीयू प्रवक्ता अभिषेक झा ने इस पूरे मामले में कहा कि Nitish Kumar ने कभी भी वोट बैंक की चिंता नहीं की, बल्कि वोटरों की चिंता करी है। आनंद मोहन की रिहाई के फैसले को अलग अलग दृष्टिकोण से देखा जा रहा है। नीतीश सरकार न किसी को फंसाती है न किसी को बचाती है, ऐसा जेडीयू का कहना है। नियम के हिसाब से नीति बनी जिसका लाभ आनंद मोहन समेत कुल 27 लोगों को मिला जो जेल से रिहा हुए। BJP के लोग अपने नजरिए को प्रस्तुत कर रहे हैं। BJP सांसद सुशील कुमार मोदी आनंद मोहन को निर्दोष बताते हैं। रिहाई की मांग करते हुए अब रिहाई का विरोध कर रहे हैं। उधर BJP के प्रवक्ता प्रेम रंजन पटेल ने कहा है कि बिहार में सवर्ण, पिछड़ा, अति पिछड़ा सब BJP के साथ है। सबकी पसंद नरेंद्र मोदी है। बिहार की जनता मजबूती से नरेंद्र मोदी के साथ खड़ी है, उसी मजबूती से आगे भी खड़ी रहेगी। महागठबंधन कितना भी प्रयास कर ले, 2024 के लोकसभा चुनाव में बिहार की जनता BJP का समर्थन करेगी।
आनंद मोहन का बयान, राजपूत की राजनीति फितरत में ही नहीं।
आनंद मोहन ने कहा कि उनकी फितरत नहीं है कि वो राजपूत की राजनीति करे, सौ फीसद समाज की राजनीति करते हैं, आगे भी करेंगे। और कहा कि उन्हें रिहा कर 2024 के लोकसभा चुनाव में लाभ लेने की कोशिश महागठबंधन नहीं करेगा।
उनके समाज के लोगों को खुश कर वोट लेने की एक कवायद नहीं है। वे स्वतंत्रता सेनानी परिवार से है, बैकवर्ड और फॉरवर्ड की राजनीति में विश्वास नहीं रखते। जेपी आंदोलन में की उपज हूं मैं। बता दें कि पूर्व सांसद बाहुबली आनंद मोहन की रिहाई पर बिहार सरकार ने मोहर लगा दी है। विधि विभाग ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। विधि विभाग की अधिसूचना जेल आईजी के पास पहुंच चुकी है। वहीं आनंद मोहन गोपालगंज के तत्कालीन डीएम जी कृष्णिया की हत्या के मामले में सजा पूरी कर चुके हैं। करीब पंद्रह साल तक ये जेल में रहे हैं। वहीं बेटे और RJD विधायक चेतन आनंद की सगाई के लिए अभी ये पैरोल पर निकले थे। आज 26 अप्रैल को Saharsa Jail में सरेंडर करेंगे। 27 अप्रैल को दोपहर में जेल से स्थायी तौर पर फिर से बाहर आ जाएंगे।
बिहार में पाँच फीसद राजपूत समाज क्या दलित वोट बैंक को दे पाएगा टक्कर?
तो सवाल ये उठ रहा है कि क्या 2024 में लोकसभा चुनाव में महागठबंधन सरकार राजपूत समाज को अपनी तरफ लामबंद करने के लिए आनंद मोहन की रिहाई का दांव चल रही है। बिहार में राजपूत समाज करीब पाँच फीसद है। बिहार की नौ लोकसभा सीटों पर इनका अच्छा खासा प्रभाव है। बिहार के राजनीतिक विशेषज्ञों का मानना है कि आनंद मोहन की रिहाई से गठबंधन को 2024 में लोकसभा चुनाव के अंदर फायदा देखने को मिल सकता है। राजपूत समाज महागठबंधन के पक्ष में लामबंद हो सकता है। नब्बे के दशक में भी बिहार में ऐसा राजनीतिक ताना बाना बुना गया था कि जात की लड़ाई खुलकर सामने आ गई थी। ये बिहार में वो दौर था जब लालू का राज था और कमंडल और मंडल की राजनीति पर जोर आजमाइश चल रही थी। उसी दौर में आनंद मोहन लालू विरोध का चेहरा बन गए थे। सवर्णों का नेता बनकर उभरे थे आनंद मोहन। वहीं दो उन्नीस सौ नब्बे में जनता दल के टिकट पर सहरसा के महिषी से विधानसभा चुनाव लड़े थे और जीते भी थे। इसके बाद उन्नीस सौ तिरानवे में बिहार पीपल्स पार्टी आनंद मोहन ने बनाई और उसके बाद उन्नीस सौ छियानवे में BJP की मदद से लोकसभा सांसद बने गए। उन्नीस सौ अट्ठानवे की बात करें तो लालू यादव के समर्थन से लोकसभा सांसद बने थे। अब आनंद मोहन कितने कामयाब होंगे, महागठबंधन को कितनी सफलता दिला पाएंगे, ये तो समय बताएगा, लेकिन उनकी रिहाई के फैसले से बिहार की सियासत गर्मा गई है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए Capital TV Bihar. नमस्कार।